अगला प्रश्न है 83, इसमें पूछा गया है बजी नफीरी और नमाजी भूल गया अल्लाह ताला, ये पंक्ति किस कवि की रचना से है? तो यहाँ पर आपके समक्ष चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से एक यहाँ पर सही हो जाएगा, तो वो विकल्प आपको बताना है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी। जो बच्चन जी हैं, हरिवंश राय बच्चन, उनकी मधुशाला से ये पंक्ति ली गई है। यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा सी, ठीक है ना। बाकी विकल्प देख लेते हैं। जो उर्वशी है ये दिनकर जी की रचना हो जाएगी, रसकलश ये हरिऔध जी की रचना हो जाएगी, और जो पथिक है ये रामनरेश त्रिपाठी की रचना हो जाएगी। इनको भी याद रखिएगा, कई बार इस तरह से रचनाओं के बारे में पूछा जाता है कि ये रचनाएं किस किस की हैं। अगला प्रश्न है 84, इसमें पूछा गया है कौन सा छायावादी कवि आकाशवाणी से सेवारत था? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प बी। जो पंत जी थे ये आकाशवाणी में कार्य करते थे और आकाशवाणी से सेवारत हुए थे और chhayavad से इनका संबंध रहा है, याद रखिएगा ये। बाकी प्रसाद हो गए, प्रसाद जी का भी संबंध chhayavad से ही रहा है। आपको बताना है कि जो दिनकर जी थे इनका संबंध किस काव्यधारा से रहा है, ठीक है ना। और बच्चन जी का भी बताना है कि इनका कौन सा संप्रदाय था या किस जो संप्रदाय था इनके द्वारा चलाया गया था। अगला प्रश्न है, कृति है एक तरफ और दूसरी तरफ कृतिकार, तो इनका मिलान करना है, तो चलिए मिलान कर लेते हैं। तो जो राम की शक्ति पूजा हो जाएगी ये हो जाएगी निराला जी की कृति, आंसू जयशंकर प्रसाद की कृति हो जाएगी, लोकायतन सुमित्रा नंदन पंत की कृति हो जाएगी और सांध्य गीत ये हो जाएगी आपकी महादेवी वर्मा की कृति, ठीक है ना। फिर से बता देता हूँ, राम की शक्ति पूजा निराला जी की कृति होगी, आंसू जयशंकर प्रसाद की कृति होगी, लोकायतन पंत जी की कृति होगी और सांध्य गीत महादेवी वर्मा की कृति हो जाएगी। इनमें से कौन सी रचना ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, चिदम्बरा। जो चिदम्बरा है ये ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना है, ठीक है। आपके लिए प्रश्न छोड़ देता हूँ। तीसरा बताना है कि जो चिदम्बरा है किसकी रचना है। अगला प्रश्न है, राम की शक्ति पूजा के संबंध में से कौन सा कथन सत्य होगा? तो यहाँ पर चलिए देख लेते हैं कथनों को। पहला कथन है, निराला के राम तुलसी के राम से भिन्न नहीं है, गलत हो जाएगा ये कथन। जो निराला के राम है तुलसी के राम से भिन्न है, इस तरह होगा ये कथन, ठीक है ना। दूसरा है, निराला के राम अवतारी पुरुष हैं, तो ये भी गलत हो जाएगा, निराला के राम अवतारी पुरुष नहीं होंगे। आगे है, निराला के राम लीला पुरुषोत्तम है, तो ये कथन भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सही कथन होगा तो वो होगा विकल्प सी, निराला के राम सामान्य मानव है, ठीक है। तो यहाँ पर सही हो जाएगा सी।
अगला प्रश्न है, धिक जीवन जो पाता ही आया है विरोध में किसके जीवन का सत्य अभिव्यक्त हुआ है? तो ये हुआ है निराला के जीवन का सत्य अभिव्यक्त। अगला प्रश्न है 89, सरोज स्मृति में सरोज कौन है? अच्छा प्रश्न है दोस्तों ये वाला। तो जो सरोज स्मृति में सरोज होंगी ये निराला की पुत्री होंगी। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। जो सरोज स्मृति है इसे हिंदी काव्य में एक विरह काव्य के तौर पर जाना जाता है। निराला जी ने अपनी पुत्री जो सरोज थी इसकी मृत्यु के समय ये गीत लिखा था, ठीक है ना। अगला है, निराला की साहित्य साधना नामक ग्रंथ के रचयिता कौन होंगे? तो जो निराला की साहित्य साधना है इसके रचनाकार हो जाएंगे रामविलास शर्मा। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 91, इसमें पूछा गया है आरसी प्रसाद सिंह की रचना कौन सी होगी? तो यहाँ पर जो कलापी है ये आरसी प्रसाद सिंह की रचना हो जाएगी। अगला प्रश्न है 92, हम दीवानों की क्या हस्ती है आज यहाँ कल वहाँ चले, ये पंक्ति किस कवि की होगी? ये पंक्ति हो जाएगी भगवती चरण वर्मा की। अगला प्रश्न है 93, इसमें पूछा गया है कभी कुछ ऐसी तान सुना जिससे उथल पुथल मचे जाए, ये पंक्ति किस कवि की है? मुझे लगता है कि बहुत से बच्चों ने ये पंक्ति तो अवश्य पढ़ी होगी। तो ये पंक्ति होगी बालकृष्ण शर्मा नवीन की। अगला प्रश्न है कुकुरमुत्ता कविता किस कवि ने लिखी है? तो जो कुकुरमुत्ता कविता है ये लिखी गई है आपके निराला जी के द्वारा। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। शायद आप लोगों में से बहुत से बच्चे कुकुरमुत्ता को नहीं जानते होंगे कि क्या कुकुरमुत्ता क्या होता है। तो दोस्तों ये बता दूं, जो कुकुरमुत्ता एक तरह का मशरूम होता है ना, मशरूम आपने देखा होगा, मशरूम आपने खाया भी होगा, उसी के प्रकार का एक जंगली पौधा या फूल होता है जिसे कुकुरमुत्ता कहा जाता है। तो निराला जी ने कुकुरमुत्ता को लेकर भी कविता लिखी थी, महत्वपूर्ण कविता है, अगर कभी आपने पढ़ी नहीं हो तो अवश्य इसे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है 95, इसमें पूछा गया है अवे सुन वे गुलाब में गुलाब किसका प्रतीक है? तो यहाँ पर गुलाब का प्रतीक बताना है, क्या होगा ये? तो ये हो जाएगा पूंजीपति का प्रतीक होगा गुलाब, ठीक है ना। और जो ये पंक्ति है अवे सुन वे गुलाब, ये कुकुरमुत्ता कविता से ही ली गई है। आगे है 96, इसमें पूछा गया है दिनकर की किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो जो दिनकर की रचना हो जाएगी तो वो हो जाएगी उर्वशी। जो उर्वशी है, उर्वशी को ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है। बाकी रेणुका, सामधेनी और हुंकार ये भी दिनकर जी की ही रचनाएं हो जाएंगी। अगला प्रश्न है श्वानों को मिलता दूध बस्तर भूखे बालक अकुलाते हैं को मूल भावना की दृष्टि से किस प्रकार की कविता माना जाता है? तो ये होगी प्रगतिवादी कविता। ये सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर।
अगला प्रश्न है, आधुनिक मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? तो जो आधुनिक मीरा के नाम से जाना जाता है ये होंगी महादेवी वर्मा। अगला प्रश्न होगा, प्रवासी के गीत नामक काव्य संकलन किस कवि का है? तो जो प्रवासी का गीत होगा ये नरेंद्र शर्मा की रचना हो जाएगी। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मधुशाला और मधुबाला काव्य संकलन की रचना किसने की? तो जो मधुशाला और मधुबाला काव्य संकलन है इनकी रचना की गई थी हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा। आपके लिए एक और प्रश्न छोड़ देता हूँ, आपने बताना है हरिवंश राय बच्चन जी का एक इतिहास पर लिखा गया प्रसिद्ध ग्रंथ है, अगर आपको उसका नाम आता है तो। अगला प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर, मतवाला और समन्वय नामक पत्रों का संपादन किस छायावादी कवि ने किया था? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प बी, निराला जी ने। अगला प्रश्न होगा 102, इसमें पूछा गया है प्रसाद की प्रथम छायावादी कृति कौन सी होगी? तो ये हो जाएगी झरना। सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना निराला की नहीं है? तो ये हो जाएगा शोकोच्छ्वास। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। बाकी परिमल, गीतिका और तुलसीदास ये तीनों ही रचनाएं निराला की होंगी। अगला प्रश्न है, जूही की कली नामक कविता का प्रकाशन वर्ष क्या होगा? तो ये हो जाएगा 1916। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, जूही की कली कविता को सरस्वती संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी ने क्या आरोप लगाकर प्रकाशित करने से इनकार कर दिया था? तो ये किया गया था, इसमें अश्लीलता है, ठीक है ना। तो यहाँ से सीधे सीधे जो प्रश्न बनते हैं वो बता दूं आपसे। ये पूछा जा सकता है कि जो जूही की कली को प्रकाशित करने से किसने इनकार किया था? तो ये किया था महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। और ये भी बन सकता है प्रश्न कि जूही की कली किसकी रचना है? निराला की रचना है। और अगला प्रश्न ये बनेगा कि जो जूही की कली को प्रकाशित करने से किस पत्रिका ने इनकार कर दिया था? तो ये हो जाएगा सरस्वती पत्रिका ने। अगला प्रश्न है 106, इसमें पूछा गया है पंत की किस काव्यकृति को chhayavad का मैनिफेस्टो कहा गया है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा पल्लव, ए सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न है 107, पंत जी की किस काव्यकृति में भाषा, अलंकार, छंद, शब्द चयन संबंधों में एक लंबी भूमिका है? तो ये सब दिया है पल्लव में, ठीक है ना। सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 108 पूछा गया है परिवर्तन कविता का मूल स्वर क्या है? तो इसमें बताया गया है सब कुछ परिवर्तनशील है, ठीक है ना। 108 का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा।
अगला प्रश्न बना गया है यहाँ पर 109, हिंदी की कौन सा छायावादी कवि अरविंद दर्शन से प्रभावित था? तो बताना है कि कौन सा ऐसा कवि था छायावादी जो अरविंद दर्शन से प्रभावित था और काव्य रचना करता था। तो ये हो जाएंगे पंत जी। 109 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 110, स्वर्ण काव्य, स्वर्ण काव्य की रचना हिंदी के किस कवि ने की है? तो ये हो जाएंगे सुमित्रा नंदन पंत। 110 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर 110, इसमें पूछा गया है स्वर्ण काव्य की रचना हिंदी के किस कवि ने की है? तो ये की है सुमित्रा नंदन पंत के द्वारा। सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी कृति में महादेवी की संपूर्ण कविताएं संकलित हैं? तो ये हो जाएगा यामा नामक काव्य ग्रंथ। अगला प्रश्न है 112, गीत गुंज नामक काव्य संकलन किस कवि की रचना है? तो ये हो जाएगा निराला जी का काव्य संकलन, ठीक है ना। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से ओज और औदात्य का कवि किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है निराला जी को। 113 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से प्रसाद की कौन सी रचना गीत काव्य के अंतर्गत आती है? तो ये हो जाएगी लहर। 114 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 115, आंसू का कौन सा संस्करण रहस्यवादी भावनाओं से युक्त कर दिया गया है? तो ये हो जाएगा द्वितीय संस्करण, ठीक है ना। 115 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 116, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने chhayavad का जनक किसे कहा है? तो ये कहा है मुकुटधर पांडे को। 116 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पंत की रचना रजत शिखर किस वर्ग में आएगी? तो जो पंत की रचना है रजत शिखर, तो ये आएगी काव्य नाटक के अंतर्गत। 117 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 118 पूछा गया है, प्रेम और मस्ती की कविता लिखने वाले कवि इनमें से कौन है? तो ये हो जाएंगे हरिवंश राय बच्चन। अगला प्रश्न है 119, दिनकर को किस वर्ग में रखा जाएगा? तो ये रखा जाएगा राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवि के अंतर्गत। तो मैंने पीछे आपसे ये प्रश्न पूछा था, तो इसका उत्तर आपको मिल गया है। यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा। और कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो दिनकर जी हैं इनका जन्म काल क्या है, तो ये हो जाएगा 1908 ईस्वी। अगला प्रश्न है 120, वैद्यनाथ मिश्र किस कवि का वास्तविक नाम है? तो ये हो जाएगा नागार्जुन का। 120 का सही विकल्प बी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, प्रेत का बयान नामक कविता का रचनाकार किसे माना जाता है? नागार्जुन को। यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है 122, गीत फरोश नामक प्रसिद्ध कविता के रचनाकार कौन होंगे? ये होंगे भवानी प्रसाद मिश्र। 122 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, pragtivad का संबंध किस दर्शन से है? तो जो pragtivad का संबंध रहेगा तो ये रहेगा मार्क्सवाद से। 123 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आओ रानी हम ढोएँगे पालकी नामक प्रसिद्ध कविता की रचना किस कवि ने की है? तो ये की गई है नागार्जुन के द्वारा। 124 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फूल नहीं रंग बोलते हैं काव्य संग्रह इनमें से किस कवि का है? तो ये हो जाएगा केदारनाथ अग्रवाल का। सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न, एक तरफ कृति का नाम दिया गया है और दूसरी तरफ कृतिकार का नाम दिया गया है, तो चलिए इनका मिलान कर लेते हैं। तो जो युगधारा नामक काव्य संग्रह होगा किसका होगा ये? तो ये हो जाएगा आपका नागार्जुन का, ठीक है। इसके पश्चात है युग की गंगा, तो ये हो जाएगी केदारनाथ अग्रवाल की रचना। फिर है रसवंती, ये किसकी रचना होगी? दिनकर की। फिर है हिल्लोल, ये किसकी रचना होगी? तो शिवमंगल सिंह सुमन की। फिर से बता देता हूँ, युगधारा नागार्जुन की रचना होगी, युग की गंगा केदारनाथ अग्रवाल की रचना होगी, रसवंती दिनकर की रचना हो जाएगी और जो हिलोल है ये शिवमंगल सिंह सुमन की रचना हो जाएगी। अगला प्रश्न है 127 पूछा गया है, प्रगतिवादी काव्य की समय सीमा इनमें से क्या है? तो ये हो जाएगी 1936 से लेकर 1943 ईस्वी। 127 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 128, हिंदी का कौन सा कवि मैथिली में यात्री नाम से लिखता था? तो ये थे नागार्जुन, ठीक है ना। 128 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 129, इनमें से कौन प्रगतिवादी कवि नहीं है? तो ये हो जाएँगे हरिऔध। 129 का सही विकल्प ए हो जाएगा। इनमें से pragtivad के संबंध में कौन सा कथन गलत हो जाएगा? तो ये हो जाएगा विकल्प सी, स्थूल सौंदर्य के स्थान पर सूक्ष्म वायवीय सौंदर्य का चित्रण किया गया है। बाकी जो सत्य कथन होंगे उन्हें देख लेते हैं। pragtivad में शोषण का विरोध किया गया है, सत्य कथन है। pragtivad में धर्म और ईश्वर पर अनास्था व्यक्त की गई है, तो ये भी सत्य होगा। शोषित, शोषितों के प्रति सहानुभूति व्यक्त की गई है, तो ये भी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, मारो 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 हंसियां हिंसा और अहिंसा क्या, ये पंक्ति किस कवि की है? तो ये पंक्ति हो जाएगी केदारनाथ अग्रवाल की। 131 का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से मार्क्सवाद पर आस्था रखने वाले कवि कौन नहीं है? तो ये हो जाएंगे जयशंकर प्रसाद। बाकी केदारनाथ अग्रवाल, रामविलास शर्मा, शमशेर बहादुर सिंह, ये तीनों ही कवि मार्क्सवाद पर आस्था रखते थे। अगला प्रश्न है 133, कुरुक्षेत्र की रचना कवि का मूल उद्देश्य क्या है? तो जो रचना की गई है कुरुक्षेत्र, इसमें जो रामधारी सिंह दिनकर का मूल उद्देश्य क्या था? तो ये था युद्ध और शांति की समस्या पर गंभीर चिंतन करना। 133 का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1936 में। 134 का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 135, पूछा गया है भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी विकल्प ए लंदन में। अगला प्रश्न है 136, इसमें पूछा गया है क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, यह पंक्ति किस काव्य ग्रंथ की है? तो ये हो जाएगी कुरुक्षेत्र नामक काव्य ग्रंथ की। और ये ग्रंथ किसका है? तो ये ग्रंथ हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर का। तो दोस्तों आज आपको थोड़ी आवाज़ मेरी फंसी फंसी हुई सी लग रही होगी, तो इसलिए ये है क्योंकि मेरी जीभ में छाले पड़ गए हैं, जिस कारण बोलने में थोड़ी कठिनाई हो रही है। आप लोग कोऑपरेट कीजिएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है 137, उर्वशी के कामाध्यात्म पर किस विदेशी लेखक का प्रभाव है? तो ये हो जाएगा डी एच लॉरेंस का, या लॉरेंस भी बोल सकते हैं या लॉरेंस भी बोल सकते हैं आप। 137 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 138, पूछा गया है उर्वशी का काव्य रूप क्या है? तो जो उर्वशी का काव्य रूप हो जाएगा ये हो जाएगा गीति नाट्य, ठीक है ना। 138 का सही विकल्प सी। अगला प्रश्न है 139, इनमें से दिनकर की कौन सी कृति नहीं है? तो ये हो जाएगी वैदेही वनवास। बाकी परशुराम की प्रतीक्षा, रसवंती, हुंकार, ये तीनों ही रचनाएं दिनकर की हो जाएंगी। आगे है उर्वशी का प्रकाशन कब हुआ था? तो जो उर्वशी काव्य है इसका प्रकाशन हुआ था 1961 ईस्वी में। 140 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 141, पूछा गया है गा कोकिल बरसा पावक कण में कोयल किसका प्रतीक है? क्या है? गा कोकिल बरसा पावक कण, इसमें पूछा गया है कोयल किसका प्रतीक है? तो ये हो जाएगा कवि का प्रतीक। 141 का सही विकल्प ए हो जाएगा।
अगला प्रश्न है 142, गुरु हथौड़ा हाथ करती बार बार प्रहार, ये पंक्ति किस कवि की है? तो ये पंक्ति तो सबसे पहले हो जाएगी निराला जी की। और किस काव्य या कविता से ली गई है ये पंक्ति? तो ये ली गई है बतौरती पत्थर से। 142 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 143, प्रयोगवादी काव्यधारा का प्रारंभ किस पुस्तक के प्रकाशन से माना जाता है? तो ये माना जाता है तार सप्तक से। 143 का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है 144, तार सप्तक के संपादक कौन थे? तो ये थे अज्ञेय जी। 144 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 145, प्रयोगवादी काव्यधारा का प्रारंभ कब से माना जाता है? तो ये माना जाता है 1943 ईस्वी से। 145 का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है 146, प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं वरन वह साधन है, ये कथन किसका है? ये कथन हो जाएगा अज्ञेय जी का। 146 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 147, पूछा गया है किस काव्यधारा का विकास कालांतर में नई कविता के रूप में हुआ? तो ये हुआ था प्रयोगवाद का। 147 का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था? तो जो तार सप्तक का प्रकाशन हुआ था ये 1943 ईस्वी में हुआ था। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक सौ उनचास, इसमें पूछा गया है इनमें से कौन सा कवि तार सप्तक का कवि नहीं है? तो ये हो जाएंगे केदारनाथ सिंह। बाकी भारतभूषण अग्रवाल, नेमीचंद्र जैन और रामविलास शर्मा ये तीनों ही तार सप्तक के कवि होंगे। अगला प्रश्न है 150, पूछा गया है भवानी प्रसाद मिश्र की कविताओं को किस सप्तक में स्थान मिला था? तो ये मिला, मिला था दूसरे सप्तक में, ठीक है ना। 150 का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है दूसरा सप्तक कब प्रकाशित हुआ था? तो ये हुआ था 1951 में। अगला प्रश्न है एक सौ बावन, पूछा गया है शमशेर बहादुर किस सप्तक के कवि हैं? तो जो शमशेर बहादुर थे ये थे आपके दूसरे सप्तक के कवि, ठीक है। एक सौ बावन का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक सौ तिरपन, तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो जो तीसरा सप्तक है इसका प्रकाशन वर्ष है 1959 ईस्वी। एक सौ तिरपन का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक सौ चौवन, प्रतीक पत्रिका के संपादक कौन थे? तो जो प्रतीक पत्रिका है इसके संपादक हो जाएंगे अज्ञेय जी। एक सौ चौवन का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी विशेषता नई कविता की नहीं है? तो ये होगी मार्क्सवादी दर्शन। बाकी बौद्धिकता, क्षणिकवादिता और अतिशय व्यक्तिकता, ये तीनों ही नई कविता की विशेषताएं होंगी। अगला प्रश्न है एक सौ छप्पन, कोशवत सिमटी रहे यह चाहती नारी, खोल देने लुटने का पुरुष अधिकारी। पंक्ति क्या है? कोशवत सिमटी रहे यह चाहती नारी, खोल देने लूटने का पुरुष अधिकारी। ये पंक्ति किस कवि की है? तो ये पंक्ति हो जाएगी अज्ञेय जी की। एक सौ छप्पन का सही विकल्प सी हो जाएगा। एक सौ सत्तावन है, आह मेरा श्वास है उत्तप्त, धमनियों में उमड़ आई है लहू की धार, तुम कहाँ हो नारी। ये पंक्तियाँ किस कवि की होंगी? तो ये पंक्तियाँ भी होंगी अज्ञेय जी की। एक सौ सत्तावन का सही विकल्प डी हो जाएगा। आगे है एक सौ अट्ठावन, देवता अब इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच, कभी बासन अधिक घिसने से मुलम्मा छूट जाता है। इन पंक्तियों में इन पंक्तियों में मूल मंतव्य क्या है? तो यहाँ पर जो पंक्तियाँ कही गई है कवि की, उसका हमने मूल मंतव्य बताना है। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, पुराने शब्दों की अर्थवता खो गई है। एक सौ अट्ठावन का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक सौ उनसठ, ऑपरेशन थिएटर सी जो हर काम करते हुए चुप है, इस पंक्ति में नई कविता की कौन सी प्रवृत्ति परिलक्षित हो रही है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, नई उपमान का।